प्रश्च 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 प्रश् अरे?! विश्णुुुुु अरे?! ये क्या कर रहा है है पे! विश्णु भारू कुरेट तुमोरे द्रु सिग्रेट ये क्या है। क्या है मामा बोल। जैपना विश्णु भारू तुम्हां के जिन्दकी ताची दियर पहले है कितने कुछ ते हैं तुम लोग मामा उस दिन तुने जो बात बोली थे ना हो वो दिल पे लगी मामा सहीं बोला तु मामा कल फ्रेसर्स का रिकुर्मेंट ड्राइब है है एच एर पूछ रही थी कौन-कौन वोलेंटियर आने वाले है चलिंगे क्या हाँ ठीक है मामा सहीं बोल रहा है तो यह पूराने चेहरे देख देख देखे ना पग गया हमे तो खिराक लड़की आने वाली है है थीड़ी क्या क्लेश नहीं होता है जॉप कर रहे है तुम्लोब बीजो हो रहे है तुम्लब यह हो हि crawl है तुम्हारे लिए बनी गई हो जिसके सत्थ तुम्हुश रहना चाहते हो जिसके सथ पूरी जिन्दग बीताना चाहते हो हमें क्या पता ये प्यार किस चुडिया का नाम है मामा तेरे तो गल्फरेंड है तु ही बता दे यार when you are in true love you feel always happy and you feel always joyful you know it makes you feel very responsible and at the same time you feel like a kid you know it's just an awesome feeling man I want that feeling that awesome feeling मीटो मामा मीत्री मामा लेकिन लेकिन छोड़ तुम तीनों या पे क्या करो यार टेड़ लेकिन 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 कर दो कर दो कर दो कर दो हुआ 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 किस्ट कर दो दो कर दो कर दो सच्चा प्यार ऐसा कुछ नहीं होता यार ये सब किता भी वाते हैं असल जिन्दगी में तो टू लग डस नाट एग्जिस्ट मैन तो तो टू लग के वारे में बहुत कुछ बोलता था आखिर तेरे साथ हुआ क्या तो खिलोना जानकर तुम तो मेरा दिल तोड़ जाते हो तो खिलोना ये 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 जाए बहुत साले मामा वो देक लड़की कहाँ? लगता है उसके गाड़ी कहाँ थे कहाँ है हाँ I guess at the end of the day, everybody finds true love. Krishna is now happily married to the love of his life. Vishnu is a proud father of two beautiful kids who go to Oak Ridge International School. Neeraj became a businessman and finally settled down with a girl, his secretary, Tony, the lucky dog, got to marry a swimsuit model. And yes, she is a little taller than him. I guess you don't really have to search for true love. Eventually, it'll fight you. Enjoy life.